उत्तर प्रदेश के जन्पत बहरायच के रूपाइडी हथ हाना छेतर अंतरगत ग्राउं अटहवा में एक अज्यात महिला का सो मिलने से छेतर में संसनी पैल गई आपको बता दे कि महिला के सो को देखने के लिए काफी संख्या में लोग एगत्रित हो गए वहीं मंगलवार की सुपार रूपाइडी हथ हाना पुलिस को सूचना मिले की अरहर के खेत में एक महिला का सो पड़ा हुआ है वहीं गटना की जानकारी लगते ही रुपाई डिहत हाना प्रभारी निरचक प्रमोत कुमातर पाठी पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुँच और निरचड किया वहीं सव की पहचान के लिए मौजूद लोगों से पूस्ताज की लेकिन सव की पहचान नहीं हुई वहीं पुलिस द्वारा बताया गया कि महिला की उम्र करीब 30 वर्स है वहीं महिला का चेहरा सड़ गया है जिससे चेहरा इसपरस्ट नहीं हो रहा है इसकी वज़े से पहचान नहीं हो पा रही है महिला की सिनाक नाखोने के कारण सो का पंचनामा भर कर आवसे कारवाई करते हुए उस माटम के लिए भेज दिया गया है और इस थानी पुलिस सिनाक के प्रयास में जुट गई है साथे अग्यात महिला के सो को सिनाक्त के संदर्ब में अने थानों के प्रभारियों से सूची मांगी गई है वहीं मौके पर अग्यात महिला के सो की बरामगी में अपर पुलिस आदे चक्व ने घटना इस्थलका निरिक्षर किया अग्यात महिला के शब्की सिनाक्त के पूरे प्रयास किये जा रहे हैं तथा इसमें अन्य रज्यानिक और अन्य सास्थ संकलित करके करवाई समिश्चित की जा रही है पर इस घटना का सफर अनावरान से समिश्चित किया जाएगा अखन भारत नियूस के लिए कमाल उत्रीन मलिक की रिपोर्ट पहराईजी